बीच में कहीं आवाज़ की प्रॉब्लम हो या कहीं स्क्रीन की प्रॉब्लम हो तो तुरंत अनम्यूट करके बता दीजिएगा, क्योंकि मैं जियो का नेट यूज़ कर रहा हूँ। अगर कोई सही चल जाता है तो ठीक है, अदरवाइज़ मैं एयरटेल वाला नेट यूज़ कर लूँगा। अगर आवाज़ वगैरह सही ना आ रही हो तो या स्क्रीन ना दिखाई पड़े तो बता दीजिएगा।
Yes sir.
देखिए फंडामेंटल से ही स्टार्ट करते हैं। आपका जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है प्रोग्राम का, उसको पहले मैं लिखूंगा और फिर उसमें जो जो चीज़ें यूज़ होती हैं उसके बारे में मैं डिस्क्राइब करना चालू कर दूंगा। आपको क्या करना है, जैसे जैसे चीज़ें पूरी होती जाएं आपको उसका स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना है साथ में नोट्स बनाने के लिए। और बाकी जब मैं खुद फाइल बना लूँगा, कोशिश करूँगा मैं खुद फाइल बना लूँगा तो उसको फिर मैं आपको दे दूँगा। तो सबसे पहले बेसिक स्ट्रक्चर की बात करें तो बेसिक स्ट्रक्चर में हमारे पास यहाँ पर यहाँ पे हेडर फाइल्स होती हैं, include include S T D I O studio dot H. फिर एक और फाइल लेनी पड़ती है, include conio dot H dot H. उसके बाद फिर आपको बेसिक स्ट्रक्चर में वर्ड में लिखना पड़ता है, कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट किया। फिर आपके वही प्रोग्रामिंग के फोर स्टेप, सबसे पहले आपका वेरिएबल डिक्लेरेशन, उसके बाद आपका इनपुट स्टेटमेंट, ये पहला स्टेप था। इनपुट स्टेटमेंट, ये दूसरा स्टेप हो गया। तीसरा है एनी कैलकुलेशन, और फिर फोर्थ हो जाएगा आउटपुट प्रिंटिंग।
और फिर यहाँ पे लास्ट में हो जाएगा ए, एक फंक्शन भी यहाँ पे रहेगा। ये वेरिएबल के जस्ट नीचे आप यहाँ पे एक फंक्शन यूज़ करोगे C L R S C R, फिर लास्ट में आपका गेट सी एच सी एच और उसके बाद आपका यहाँ करली ब्रैकेट क्लोज। ये बिल्कुल बेसिक आपका पहला स्ट्रक्चर है जिसमें हम सी लैंग्वेज का प्रोग्राम लिखते हैं। अब यहाँ पे बुक्स के हिसाब से अगर हम लोग चलें तो थोड़ा-थोड़ा कहीं-कहीं चेंज भी होता है। सबसे पहले ये वाला स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद फिर हम चेंज करके दिखाएं कि दूसरा फॉर्मेट क्या होता है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आप मोबाइल से पढ़ रहे हो या लैपटॉप से?
हेलो।
हाँ बेटा,
सर वो मेरी कॉल कट गई थी सर, एकदम से नेट चला गया था।
ओके, आपका चला गया था।
हाँ सर, मेरा गया था।
हाँ, तो लास्ट टाइम क्या सुन पाए थे?
सर यहाँ तक sir, include S T D I O dot H तक।
ओहो, तब से मैं पढ़ा ही रहा हूँ यानी। <laughs> ओके, ये आपका अब तो आ गया ना?
हाँ सर, आ गया।
हाँ, इसका जो है आप क्या करो, ये एक इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इस स्ट्रक्चर में दूसरा क्या हो सकता है वो उसको मैं बताता हूँ।
Yes sir.
या ये एक बार अब नेट चला गया था तो मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ, उसके बाद फिर दूसरा स्ट्रक्चर लिखता हूँ। सबसे पहले आपको ये hash include stdio dot H, hash include conio dot H, void main, curly bracket, और फिर आपके प्रोग्रामिंग के वही फोर स्टेप, वेरिएबल डिक्लेरेशन, उसके जस्ट नीचे एक फंक्शन हम लोग यूज़ करेंगे C L R S C R semicolon, उसके बाद इनपुट स्टेटमेंट, उसके बाद एनी कैलकुलेशन, उसके बाद आउटपुट स्टेटमेंट, और लास्ट में आपका एक फंक्शन यूज़ करेंगे गेट सी एच। ये हम लोग प्रोग्राम बनाते समय यूज़ करते हैं, ठीक है। अब जो है कुछ बुक्स में अगर आप देखोगे तो स्ट्रक्चर बदला हुआ होता है, वो क्या बदल देते हैं, ये स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। दूसरा स्ट्रक्चर है आपका, यहाँ पर ये वर्ड नहीं लिखा होता है, यहाँ पे लिखा होता है I N T, I N T main, और यहाँ पे आपका गेट सी एच नहीं लिखा होता है, यहाँ पे होता है आपका रिटर्न जीरो, वन भी कर सकते हैं, रिटर्न जीरो ऐसे करके लिखा होता है, या रिटर्न वन लिखा होता है। तो ये दूसरा स्ट्रक्चर है, इसका भी फोटो ले लीजिए, दोनों का डिफरेंस मैं आपको बता दूंगा।
यस सर, ले लिया।
हाँ, बाकी जो है ये वाला स्ट्रक्चर जो है ये बुक्स में ज़्यादातर प्रिंट होता है, तो इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। हम लोग जो है समझा देंगे इसको, लेकिन हम लोग हमेशा जो है जो पहला वाला स्ट्रक्चर है उसी में सारी प्रोग्रामिंग करेंगे। यहाँ पे पहला वाला स्ट्रक्चर हमारा ये था, वर्ड मेन। अब हम लोग यहाँ पे इसी के बारे में एक एक चीज समझते हुए चलेंगे। सबसे पहला हमने ये सब क्या लिखा है इसके बारे में बताते हैं। Number one, hash include S T D I O dot H और हैश इंक्लूड कोनियो डॉट एच। ये हमारा क्या है, ये हमारी दोनों जो है हेडर फाइल्स हैं, हेडर फाइल्स। आपने जावा पढ़ी है इसलिए आपको कंपेयर करते हुए मैं बताऊंगा, बाकी इनका मतलब तो मैं बता ही रहा हूं आपका। ये आपकी क्या है, हेडर फाइल्स हैं। अब हेडर फाइल्स का क्या मतलब होता है कि ये आपका प्रोग्राम बनाएंगे आप, ठीक है। इस प्रोग्राम में आप बहुत सारे प्रीडिफाइंड स्टेटमेंट जो सिस्टम डिफाइन है या प्रीडिफाइंड स्टेटमेंट या फंक्शंस आप यूज़ करोगे। जैसे कि अभी आप वेरिएबल डिक्लेयर करोगे तो आईएनटी तो एटलीस्ट लिखोगे ही ना, आईएनटी फ्लोट क्या है डबल। ऐसे प्रिंटिंग का स्टेटमेंट प्रिंटफ यूज़ करोगे, वैल्यू स्टोर कराने के लिए स्कैनफ यूज़ करोगे, या आपने C L R S C R या गेट सी एच यूज़ किया है। ये सब क्या है, प्रीडिफाइंड मेथड्स हैं या स्टेटमेंट। तो ये सारे प्रीडिफाइंड मेथड या स्टेटमेंट क्या काम करें, इसकी कोडिंग इनकी हेडर फाइल्स में स्टोर होती है। तो हर हेडर फाइल्स में अलग-अलग फंक्शंस होते हैं और उसके हिसाब से जब कोई फंक्शन वर्क करता है तो वो अपना वर्क क्या करना है उसे, वो अपनी हेडर फाइल्स के पास जाता है। ये आपका कंप्यूटर में स्टोर होती है। जब प्रोग्राम आप सी लैंग्वेज या सी प्लस प्लस लैंग्वेज का कंपाइलर लोड करते हो उसी समय हेडर फाइल्स ये सब बनती हैं। तो ये आपका हेडर फाइल्स में स्टोर होती हैं। तो जब आप कोई इनपुट फंक्शन यूज़ करोगे या आपका कंप्यूट यूज़ करोगे या कोई भी इसमें जो प्रीडिफाइंड फंक्शन होंगे तो वो अपना हेडर फाइल्स में जाएंगे, वहाँ पे देखेंगे उनकी वर्किंग क्या है और उसके हिसाब से वापस लौट के आपके प्रोग्राम में आएंगे और फिर वो जो भी प्रोग्राम वर्क होगा उन स्टेटमेंट का या फंक्शंस का, वो अपना वर्क परफॉर्म कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग दो हेडर फाइल्स यूज़ कर रहे हैं, एक stdio dot h और एक आपका conio dot h।
तो यहाँ पे हम बता दें आपको कि stdio.h में S T D I O, stdio dot H में हमारे पास फंक्शन होता है प्रिंटफ, प्रिंटफ और स्कैनफ, स्कैनफ, ये दो फंक्शन होते हैं stdio.h में। और उसके बाद conio.h है जो आपका conio.h, इसके अंदर हमारे पास होता है C L R S C R clear screen और गेट सी एच, ये दो फंक्शन होता है जो आप प्रोग्राम में यूज करते हो, ठीक है। तो अब आप समझ लो अगर ये हेडर फाइल हम लोग यहाँ पे प्रोग्राम में ना लिखें, हेडर फाइल ना लिखें, तो हेड मान लीजिए हम stdio.h यहाँ पे ना लिखें तो आपका क्या होगा, जहाँ जहाँ प्रोग्राम में प्रिंटफ लिखोगे और स्कैनफ लिखोगे वहाँ एरर आ जाएगी और आपका प्रोग्राम आगे बढ़ने नहीं देगा। ऐसे conio.h ना लिखें तो जहाँ जहाँ C L R S C R लिखा है या गेट सी एल लिखा है वहाँ एरर आ जाएगी और आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होगा, जिससे हमें पता चलता है कि ये फंक्शन इन हेडर फाइल्स में होते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ है इंक्लूड <clears throat> या हैज़ इंक्लूड। तो यहाँ पे हैज़ जो है आपका लिंक डायरेक्टिव कहा जाता है, लिंक डायरेक्टिव कहा जाता है। और जो इंक्लूड है आपका, इंक्लूड, ये आपका कहा जाता है pre processor, pre processor, pre processor कहा जाता है। अब होता क्या है कि ये जो हैश है लिंक डायरेक्टिव, क्योंकि हेडर फाइल्स तो आपकी जो सी या सी प्लस प्लस का कंपाइलर आपने लोड किया है कंप्यूटर में, तो किसी फोल्डर के अंदर पड़ी होती हैं आपकी, ये बिन नाम का फोल्डर होता है उसके अंदर ये हेडर फाइल्स पड़ी होती हैं। और आप प्रोग्राम बना रहे हो उसके एडिटर में, जो भी आपका सी लैंग्वेज का एडिटर यूज़ कर रहे हो, तो वहाँ से उस हेडर फाइल तक फंक-, कोई भी प्रीडिफाइंड फंक्शन अपनी डेफिनेशन लेने जाता है। तो डेफिनेशन लेने जाता है तो कैसे लिंक बने, तो यहाँ पे ये लिंक डायरेक्टिव जो है ये आपका ब्रिज का काम करता है। ब्रिज मतलब पुल का काम करता है कि आपका ये जैसे C L R S C R है तो C L R S C R और C L R S C R किसके अंदर होता है, कोनियो डॉट एच में होता है। तो C L R S C R अपना लिंक डायरेक्टिव के थ्रू लिंक बनाएगा कोनियो डॉट एच से, ठीक है, और फिर यहाँ पर कोनियो डॉट एच में पहुंच जाएगा।
फिर आपका ये इंक्लूड जो है ये प्री प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं आप। प्री प्रोसेसर एक पूरा टॉपिक है, अगर आपके उसमें होगा तो हम इसको ज़रूर एक्सप्लेन कर देंगे। तो प्री प्रोसेसर जावा के हिसाब से समझ लीजिए, जैसे जावा में आप इंपोर्ट यूज़ करते थे वैसे ही यहाँ पर प्री प्रोसेसर है, ठीक है। जो आप पहले इसने हैश ने लिंक बना दिया, लिंक बनाने के बाद में इसके अंदर C L R S C R का क्या काम है, क्लियर स्क्रीन करना काम है, तो इस कोडिंग को ये यहाँ कोनियो डॉट एच से उठाएगा और आपके प्रोग्राम में इंक्लूड जो प्री प्रोसेसर है ये आपके प्रोग्राम में इस कोड को इंक्लूड कर देगा। इंक्लूड कर देगा मतलब ले आएगा, और फिर आपका ये प्रोग्राम यहाँ पर C L R S C R अपना काम कर देगा या गेट सी एच अपना काम कर देगा। तो ये इंक्लूड जो है ये आपका किसकी जगह पर है, इंपोर्ट की जगह पर है। तो आपने समझ लिया कि यहाँ पे हैश किस लिए यूज़ होता है, ये लिंक डायरेक्टिव है जो प्रीडिफाइंड फंक्शन और आपका ये हेडर फाइल्स stdio.h इसके बीच में लिंक बनाने का काम करता है एज अ ब्रिज। उसके बाद प्री प्रोस, प्री प्रोसेसर हम लोग इंक्लूड यूज़ कर रहे हैं। इंक्लूड का काम आपका जो है हेडर फाइल्स के अंदर जब फंक्शन जाता है अपनी डेफिनेशन को लेने या पढ़ने, तो वहाँ से उसका मीनिंग, उस फंक्शन का जो भी मीनिंग होगा वो उस डेफिनेशन को रिटर्न करता है आपके प्रोग्राम में, और फिर आपका वर्क परफॉर्म हो जाता है। उसके बाद जो है फिर आपका stdio.h ये आपका हेडर फाइल है जिसके अंदर बहुत सारे प्रीडिफाइंड फंक्शन होते हैं। ये आपका जो है अलग-अलग फाइल होती हैं और हमने यहाँ पे जो जो फंक्शन बताए वो यूज़ के हैं। जैसे जैसे आगे और फंक्शन आते जाएंगे वो हम लोग यहाँ पर बताते जाएंगे। फिर यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा डॉट एच ये इस हेडर फाइल है, इसकी पहचान है डॉट एच, एच का मतलब हेडर फाइल, तो ये एक्सटेंशन नेम कहा जाता है इसको, डॉट एच को हम लोग एक्सटेंशन नेम कहते हैं, ठीक है। तो ये पहचान है किसी भी हेडर फाइल की, जिसमें डॉट एच लगा होगा वो हमारी हेडर फाइल होगी। उसके बाद यहाँ पे ये जो ब्रैकेट्स आप देख पा रहे होगे ये एंगुलर ब्रैकेट कहे जाते हैं, लेस देन और ग्रेटर देन, इसी के बीच में आपको हेडर फाइल हमेशा लिखनी होती है, एंगुलर ब्रैकेट कहे जाते हैं। और यहाँ पे अगर आप चाहें तो इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हैं, ये भी आपका चलेगा, लेकिन ये ज़्यादातर लोग यूज़ नहीं करते हैं। इसको भी आप ऐसे लिख सकते हैं इंक्लूड, और यहाँ पे डबल कोट्स के अंदर S T D I O dot H, ऐसे भी आप लिख सकते हो, ये भी चल जाता है, जो कि मैक्सिमम कंपाइलर जो होते हैं सपोर्ट करते हैं। कई सारी बुक्स बहुत डीप वाली बुक हैं, उसमें ये देखने को मिल जाएगा। तो ये पहली लाइन आपको कंप्लीट हो गई कि हेडर फाइल्स क्या है। अनम्यूट करके बताइए, हेडर फाइल्स
Yes sir.
हाँ, हेडर फाइल्स क्या है और हर लाइन में किस चीज का क्या मतलब है ये मैंने बता दिया। कोई क्वेश्चन आपको अपने मन से पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं इस पार्ट के बारे में।
Yes sir. Yes sir. Sir dot H sir आपने क्या बताया था? एच मतलब हेडर फाइल्स।
हाँ
सर इनको सर आपने एक टर्म बताया था।
हाँ, इस, इस चीज को, इस चीज का टर्म का नाम है एक्सटेंशन नेम, एक्सटेन, हाँ, एस आई ओ एन होगा, टी आई ओ एन होगा,
एक्सटेंशन. S I O N sir extension
हाँ, एक्सटेंशन नेम।
name.
किसी भी फाइल में उसका टाइप क्या है फाइल का, तो ये जैसे कि एम एस वर्ड की फाइल में डॉट डी ओ सी लिखते हैं, आप नोटपैड की फाइल में डॉट टी एक्स टी लिखते हैं, तो डॉट डी ओ सी या डॉट टी एक्स टी ये सब क्या है, एक्सटेंशन नेम है। जैसे पावर पॉइंट में डॉट पी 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 लिखते हैं तो ये, अ, पी पी टी, तो ये आपका एक्सटेंशन नेम है।
Yes sir.
ठीक है, और कोई क्वेश्चन यहाँ पे आपको लग रहा है पूछना है हेडर फाइल से संबंधित?
Yes sir. Sir header file sir जैसे अगर जावा से कंपेयर करें तो ये जावा लाइब्रेरीज की तरह होती है।
हाँ बिल्कुल, ये जो जावा में पैकेज आप यूज करते हो आईओ या यूटिल, उसकी जगह पर यहाँ पर हेडर फाइल्स यूज हो रहे हैं, हेडर फाइल्स नाम यूज किया जाता है।
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम इसको रफ कर देते हैं।
Yes sir ले लिया।
ओके, अब इसके बाद हम स्टेप वाइज नीचे चल रहे हैं एक एक करके। ठीक है,
Yes sir.
ओके, अब हम लोग आगे चलेंगे। इसके बाद आप वॉइड मेन देख रहे हो, तो वॉइड का मतलब होता है आपका no return value, no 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 का मतलब N O no, no return value, value. और मेन, मेन क्या है? मेन आपका यूजर डिफाइंड फंक्शन है, यूजर डिफाइंड फंक्शन है, फंक्शन है। ये बताता है आपका starting of the program, starting of the program.
जावा के कंपाइलर को मेन फंक्शन बताता है कि प्रोग्राम यहाँ से स्टार्ट कीजिए, ठीक है। ये आपका स्टार्टिंग ऑफ द प्रोग्राम कह, कहलाता है और इसी के अंदर आपको सारा कोड लिखना है। और मेन फंक्शन वैल्यू रिटर्न कर सकता है और वैल्यू नहीं रिटर्न कर सकता है। अगर वैल्यू नहीं रिटर्न करानी है तब तो आपको वॉइड मेन लिखना है। अगर मेन फंक्शन की वैल्यू रिटर्न करानी कहीं और किसी दूसरे प्रोग्राम में या फंक्शन में तो आपको आईएनटी लिखना पड़ता है, आईएनटी मेन लिखना पड़ता है, ठीक है। और ये आपका यूजर डिफाइंड फंक्शन या मेथड कहा जाता है। उसके बाद नीचे आते हैं, यहाँ पे करली ब्रैकेट स्टार्ट किया और क्लोज किया। ये हमारे कंपाउंड स्टेटमेंट होते हैं, कंपाउंड स्टेटमेंट होते हैं। कंपाउंड स्टेटमेंट का मतलब है कि कोई एक ऐसा एरिया जिसको आप डिसाइड करना चाहते हैं कि ये एक एरिया है, जो भी हम वर्क करेंगे इसके अंदर करेंगे और इस एरिया के अंदर किया हुआ वर्क बाहर या बाहर किए हुए वर्क का इफेक्ट इस पे ना पड़े। मतलब ये पर्टिकुलर एक जैसे रूम होता है तो रूम के लिए आपको एक चारों तरफ से दीवार बनानी होती है कि हाँ ये चीज़ें इस रूम के अंदर हैं, तब आप कह पाते हो। तो ऐसे ही आपका ये कंपाउंड स्टेटमेंट है जो स्कोप ऑफ वेरिएबल डिसाइड करता है। यानी कि किसी करली ब्रैकेट के अंदर आपने कोई वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया ए, और फिर यहाँ पे जो भी वर्किंग की, और लास्ट में अगर आप इस इससे बाहर आकर अगर आप यहाँ पर ए को प्रिंट कराना चाहो, ए को प्रिंट कराना चाहो तो ये नहीं कर, करेगा, क्योंकि ये ए जो है आपका इस करली ब्रैकेट के अंदर डिक्लेयर किया है। तो स्कोप ऑफ वेरिएबल के हिसाब से इस ए का एरिया ये करली ब्रैकेट है, ठीक है, और इससे बाहर ये ए नहीं जा पाएगा। तो ये आपका स्कोप ऑफ एरिया बताता है कंपाउंड स्टेटमेंट। तो यहाँ वॉइड मेन का एरिया क्या है, ये स्टार्ट हुआ और ये एंड हुआ, जो भी हम करेंगे इसके अंदर करेंगे तो वो सब कुछ वॉइड मेन के अंदर माना जाएगा। इसको ब्लॉक स्टेटमेंट, कंपाउंड स्टेटमेंट जैसे कहा है, ऐसे ब्लॉक स्टेटमेंट भी कह सकते हैं इसको। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, फिर आपका है C L R S C R, sorry पहले वेरिएबल्स है। तो वेरिएबल्स के बारे में हम आपको बता दें, बीच-बीच में स्क्रीनशॉट तो लेते रहिएगा। अब हम लोग वेरिएबल्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, तो इसका भी अगर आपको ज़रूरत हो तो ले लीजिए स्क्रीनशॉट कि वर्ड मेन क्या है, अदरवाइज कोई बात नहीं, हम लोग आगे चलें। ओ
यस सर।
हाँ, यहाँ पे इसको हम हटाए दे रहे हैं। अब वेरिएबल्स का डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे दिया जा रहा है, बाकी आपको मेन वेरिएबल्स के बारे में पता ही है, ठीक है, बस डिफरेंस क्या है वही दिखाते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे।
हाँ सर।
हाँ, तो यहाँ पे वेरिएबल्स की बात करें तो वेरिएबल्स यहाँ पे हमारे जो है स्पेशली थ्री टाइप्स के वेरिएबल्स पाए जाएंगे। नंबर वन आपका यहाँ पे होता है नंबर वन इंटीजर टाइप, टाइप। हाँ, एक जरा वो बता देते हैं, वेरिएबल्स का याद होगा आपको, वेरिएबल्स का क्या होता है। It is a temporary memory location of the computer in which we can store our desired data. यानी वेरिएबल कंप्यूटर की टेम्परेरी मेमोरी लोकेशन होती हैं जिसके अंदर अंदर हम कोई भी अपना डेटा स्टोर करते हैं। तो जैसे अगर आपने I N T A declare किया तो इसका मतलब है कि ए नाम के वेरिएबल ने अपनी एक टेम्परेरी मेमोरी बना ली होगी, जिसके अंदर हम अब अगर यहाँ पे फाइव स्टोर करते हैं तो वो फाइव इस मेमोरी के अंदर चला जाएगा।
Yes sir.
तो यहाँ पे आपका सबसे पहला है इंटीजर टाइप।
Yes sir.
तो इंटीजर टाइप में आपको एक दो चीज़ें याद रखनी है। इंटीजर टाइप में सबसे पहले ये आपका होल नंबर स्टोर करता है। होल नंबर, होल नंबर का मतलब ज़ीरो टू नाइन से मिलकर बना प्लस या माइनस में कोई भी नंबर, इसमें पॉइंट वाली वैल्यू इंक्लूड नहीं होती है। ज़ीरो टू नाइन से मिलकर बना कोई भी प्लस या माइनस में नंबर होल नंबर कहा जाएगा। ये इंटीजर में स्टोर होता है। दूसरा पॉइंट है इसका कि कंप्यूटर इसको आईएनटी कीवर्ड से जानता है, कंप्यूटर इसको आईएनटी कीवर्ड से जानता है। तीसरा है आपका कि मेमोरी साइज, मेमोरी साइज, तो यहाँ पे टू बाइट मेमोरी साइज होती है इंटीजर टाइप की, टू बाइट। फिर चौथा आता है आपका इसका टाइप, कि इंटीजर के इसमें भी टाइप होते हैं। तो यहाँ पे आपका इंट और लॉन्ग इंट, लॉन्ग आईएनटी, ये दो तरीके से आप यूज करते हो। तो आपका ये आपका टू बाइट हो गया और ये आपका आप फोर बाइट हो जाएगा, टू बाइट और फोर बाइट, ठीक है। तो ये आपका इंटीजर के बारे में हो गया। फिर उसके बाद जो है number two float, float type. तो फ्लोट टाइप में आपको याद रखना है कि इसमें आपके जितने भी डेसिमल नंबर या रियल नंबर पॉइंट वाली वैल्यू होते हैं वो इसमें स्टोर होते हैं। वो चाहे पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव हो, सारे नंबर इसी में स्टोर होते हैं। और उसके बाद जो है नेक्स्ट पॉइंट है कि फ्लोट कीवर्ड से कंप्यूटर जान जाता है कि आप यहाँ पर पॉइंट वाली वैल्यू लेना चाहते हो, फ्लोट कीवर्ड यूज करते हैं। तीसरा मेमोरी साइज, साइज तो फ्लोट कीवर्ड आपका फोर बाइट की मेमोरी लेता है, फोर बाइट। ये इंटीजर में इससे बड़ा होता है, ये टू बाइट इंटीजर लेता है और फ्लोट आपका फोर बाइट मेमोरी लेता है। तीसरा यहाँ पे इसका भी टाइप होता है, इसमें आपका फ्लोट और डबल ये दोनों इसमें भी टाइप होते हैं। तो डबल आपका एट बाइट मेमोरी ले लेगा, एट बाइट, सबसे बड़ा यहाँ पे डबल होता है। एक और इसका टाइप पाया जाता है, क्योंकि वर्जन आपके चेंज होते रहते हैं सी के भी अलग-अलग, तो इसमें लॉन्ग डबल भी कई जगह पे लोग यूज़ कर लेते हैं, लॉन्ग डबल, जो कि, अ, बहुत रेयर केसेस में हम लोग यूज़ करते हैं। तो इसको भी देख लेंगे हम लोग कि इसको यूज़ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप फ्लोट डबल को याद रखो। और तीसरा है आपका नेक्स्ट, तीसरा क्या है, तीसरा है आपका character type variable. Character type variable आपका अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू स्टोर करते हैं, अल्फाबेट्स ए टू जेड, आपका अपर केस या लोअर केस, और आपका यहाँ पे कोई डिजिट्स भी स्टोर कर सकते हैं, जीरो टू नाइन डिजिट्स भी स्टोर कर सकते हैं, और आपका कोई स्पेशल कैरेक्टर भी स्टोर कर सकते हैं। स्पेशल कैरेक्टर में डॉलर साइन, परसेंट साइन, इस तरीके से कोई भी चीज़ें आप यहाँ पर स्टोर कर सकती हो कैरेक्टर वेरिएबल में। अब जावा के हिसाब से उसमें कैर और स्ट्रिंग होता था, यहाँ पे सिर्फ कैर होता है, स्ट्रिंग नहीं होता है। कंप्यूटर कैसे पहचानेगा? कैर से पहचानेगा। और अगर आपको स्ट्रिंग लेनी है तो कैरेक्टर टाइप वेरिएबल को ही एरे में कन्वर्ट करना पड़ता है, तब आपका स्ट्रिंग बन पाती है, इसमें स्ट्रिंग नहीं होता है। दूसरा मेमोरी साइज, मेमोरी साइज में यहाँ पे आपका वन बाइट पर कैरेक्टर लेता है। जावा में टू बाइट होता है, यहाँ पे वन बाइट पर कैरेक्टर, कैरेक्टर लेता है, ठीक है।
फिर उसके बाद ये आपका वेरिएबल पूरे हो गए। यहाँ पे बूलियन वूलियन जैसे उसमें चलता है जावा में, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपके तीन ही डेटा टाइप खाली याद रखने हैं आपको। अब अनम्यूट करके आप अगर कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो उसको पूछ लीजिए।
सर वो साइंड और अनअसाइंड इंट वाला सर चीज सर वो भी तो होती है।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ, अब वो वो कोई भी अलग से ऐ- ऐसी चीज़ नहीं जो आप जो है, जैसे हमने जो चीज़ें पढ़ाई हैं ये आपकी मेन हो गई। अब आपको प्रोग्राम यूज़ करते समय हम साइंड और असाइंड का मतलब बता देंगे, वो छोटा सा खाली मतलब आपको समझना है, ठीक है, कि साइंड और असाइंड क्या है, बाकी इसका कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको।
Yes sir.
जो ये आ, और कोई क्वेश्चन दिमाग में आ रहा हो?
Yes sir. नहीं सर।
हाँ, तो ये आपका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपका जो है वेरिएबल के टाइप हो गए।
यस सर ले लिया।
ओके, अब हम लोग आगे बढ़ेंगे वेरिएबल के बाद में C L R S C R. इस, इस, ये तो खैर अब हम याद ही हो गया है, इसको हटा ही देते हैं पूरा। हाँ, तो ये हमारा हो गया C L R S C R. ओहो, अब C L R S C R का मतलब होता है क्लियर स्क्रीन। क्या होता है कि जैसे आपका जो आउटपुट विंडो है जिसपे आप प्रोग्राम रन करा रहे हैं, आउटपुट स्क्रीन, इस पे मान लीजिए किसी बच, आपने ही सपोज that आपको दो प्रोग्राम रन कराने हैं, तो आपने क्या किया, कंप्यूटर खोला, ये कंप्यूटर खोलने के बाद में आपने एक प्रोग्राम यहाँ पे रन कराया, तो वहाँ पे मान लीजिए आपकी स्क्रीन की थ्री लाइन में आउटपुट या फोर लाइन में आउटपुट आ गया, ये आउटपुट आ गया। अब आपने इस स्क्रीन को बंद किया, अब आप दोबारा प्रोग्राम, दूसरा प्रोग्राम लिखोगे नई स्क्रीन में, और फिर आप रन कराओगे तो फिर से यही आउटपुट विंडो खुल के आएगी। तो अगर आपने C L R S C R नहीं लिखा है तो क्या होगा, दूसरे प्रोग्राम का जो आउटपुट का रन होने का तरीका है वो यहीं से स्टार्ट हो जाएगी। इस, ये मतलब लास्ट प्रोग्राम की लास्ट लाइन के आगे से, यहाँ से ही स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और फिर ये नीचे की ओर दूसरा प्रोग्राम रन होना चालू हो जाएगा।
तो आपको क्या होगा, पहला प्रोग्राम का भी आउटपुट दिखाई पड़ रहा होगा और दूसरा तो आप रन ही कर रहे हैं। तो ऐसा ना हो आपका सिर्फ जो करंट प्रोग्राम रन करा रहे हो वही यूज़ हो, उसके लिए आप C L R S C R लगा देंगे तो ये ऐसा ये पूरी स्क्रीन को साफ कर देगा और आपका ये दूसरा प्रोग्राम यहाँ से रन होना चालू होगा। और ये कितने भी लगा सकते हैं, जब जब ज़रूरत हो तब लगा सकते हैं और प्रोग्राम के किसी भी हिस्से में लगा सकते हैं। लेकिन जब हम लोग बड़े-बड़े प्रोजेक्ट बनाते हैं तब ऐसी ज़रूरत पड़ती है कि प्रोग्राम के किसी भी हिस्से में कितने भी लगा सकते हैं। अदरवाइज आपको सिर्फ एक C L R S C R की ज़रूरत होती है, वो भी वेरिएबल के जस्ट नीचे आप लगा दीजिए। तो ये C L R S C R हो गया। उसके बाद नेक्स्ट है आपका आउटपुट स्टेटमेंट। आउटपुट, ओहो, स्टेटमेंट। आउटपुट स्टेटमेंट में आपका यहाँ फंक्शन, फंक्शन जो प्रीडिफाइंड फंक्शन यूज होता है वो होता है प्रिंटफ, प्रिंटफ। और इसके अंदर डबल कोट्स के अंदर आपको जो भी लिखना होता है लिख देते हैं। इसके दो फॉर्मेट होते हैं, एक तो आप खाली मैसेज देना चाहते हो कि नंबर इनपुट कराना है या नाम इनपुट कराना है, तो आप लिखते हो enter a number, enter a number. तो ये डबल कोट्स में जो भी आप लिख दोगे वही इस मॉनिटर स्क्रीन पर प्रिंट होके आएगा, ठीक है। ये सॉरी, प्रिंटफ के अंदर जो भी लिखा होगा वही मॉनिटर स्क्रीन पर प्रिंट होके आएगा, प्रोग्राम की और कोई लाइन प्रिंट नहीं होती है। दूसरा इसका तरीका है कि मान लीजिए कोई कैलकुलेशन की c is equal to A plus B, अब आपका सी में रिजल्ट आया है तो रिजल्ट और मैसेज इस टाइप से कुछ प्रिंट करना चाहते हो तो यहाँ पे प्रिंटफ और यहाँ पे आपका, अ, सम इज इक्वल टू और यहाँ पे आपका कॉमा लगाया जाता है, जावा में प्लस लगाया जाता है, यहाँ पे कॉमा लगता है, कॉमा सी, इस तरीके से। तो ये आपका, अ, आउटपुट आ जाएगा सम इज इक्वल टू, मान लीजिए इसमें आपका फाइव है, उसमें टू है, तो आपका सेवन आया, तो सम इज इक्वल टू सेवन लिख के आ जाएगा आपका यहाँ पर इस तरीके से। तो डबल कोट्स बंद करने के बाद में फिर कॉमा लगाकर वेरिएबल का नाम लिखा जाता है। बाकी वो वाले चीज़ें तो आप कर ही सकते हो कि मान लीजिए आप ऐसे लिखना चाहते हो तो हमें मतलब, अ, कंप्यूटर को इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। सम इज इक्वल टू, हाँ एक चीज़ मिस कर रहे हैं उसको भी मैं ओके कर देता हूँ।
यहाँ पर एक वर्ड यूज होगा इनपुट स्टेटमेंट में जिसको जिसको हम लोग कंट्रोल स्ट्रिंग कहते हैं, तो यहाँ परसेंट डी लगाना पड़ेगा उसका। इसकी अभी इसी जस्ट बाद में आपको बताऊंगा कि इसका क्या यूज़ है। तो परसेंट डी लगेगा यहाँ पर, यहाँ पे भी लगेगा परसेंट डी, ये लगेगा ही लगेगा, मैसेज कुछ भी हो इक्वल साइन के बाद में यही लगेगा आपका। फिर इसको बंद किया, कॉमा लगाया और फिर सी लिख दिया। तो आपका यहाँ पर, हाँ सॉरी, अभी मैं यहाँ पे एक और चीज़ बताने जा रहा था कि अगर आप यहाँ पर डायरेक्ट कैलकुलेशन करना चाहते हो तो यहाँ पर ब्रैकेट में ए प्लस बी लिख दीजिए गोल वाले ब्रैकेट में, तो क्या होगा, आपको ये सी लेने की जरूरत नहीं पड़ी और आपका ये सम इज इक्वल टू सेवन ये आपका प्रिंट हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा अगर ये परसेंट डी हमने नहीं लगाया तो ये आपका सेवन प्रिंट नहीं होगा, सम इज इक्वल टू तो प्रिंट हो जाएगा, सेवन प्रिंट नहीं होगा। तो ये आपका प्रिंटफ स्टेटमेंट का यूज़ है। अनम्यूट करके आप बताइए कि अगर कुछ पूछना है यहाँ पर कंट्रोल स्ट्रिंग को छोड़कर, क्योंकि वो हम इसके आगे बताने वाले हैं, तो आप पूछ लीजिए।
नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ
ये रजिस्टर सी वाला।
सर आप कंटिन्यू करिए।
हाँ, ओके ओके। उसके बाद जो है फिर आपका है input statement. Input statement scanf. Scanf का मतलब है to store user defined value. कोई भी यूजर डिफाइंड वैल्यू इनपुट होते समय आप स्टोर करना चाहते हो किसी वेरिएबल में, तो उसके लिए स्कैनफ का यूज किया जाता है। अब स्कैनफ यूज करने का पहले सिंटैक्स क्या है, सिंटैक्स, तो सिंटैक्स में आपको स्कैनफ लिखना होता है। ये सब स्मॉल में ही होता है, अपर केस में कुछ नहीं होता। यहाँ पर सी लैंग्वेज में अपर केस में कुछ भी नहीं होता सिवाय ये मैसेज के, जो डबल कोट्स में आप मैसेज देते हो सिर्फ यही अपर केस में हो सकता है, अदरवाइज कुछ भी अपर केस में नहीं होता है। तो आपका स्कैनफ लिखा, फिर यहाँ पे आपको लिखना होता है control string, control string double quotes बंद कर दिया, फिर कॉमा, फिर एंड का साइन, और फिर यहाँ पर वेरिएबल का नाम लिखना होता है, वेरिएबल नेम ये लिखना होता है। अब इसका कंट्रोल स्ट्रिंग के बारे में थोड़ा सा न, पहले हम ऐसे बता देते हैं इसके बारे में, फिर कंट्रोल स्ट्रिंग के बारे में बताते हैं। तो जैसे आपने यहाँ एग्जाम्पल लिया स्कैनफ आपको एक नंबर इनपुट कराना है तो यहाँ पे परसेंट डी लिखा आपने, डबल कोट्स बंद किया और एंड का साइन और वेरिएबल मान लीजिए आप ए यूज़ करना चाहते हो। ऐसे मान लीजिए दो नंबर इनपुट कराना है तो यहाँ पे आपने दो परसेंट डी लिख दिया और कोई स्पेस नहीं देते हैं इसमें, और उसके बाद एंड का साइन ए कॉमा एंड का साइन बी, आपके दो नंबर इस तरीके से स्टोर हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आपका सिंटेक्स रहता है, एक नंबर दो नंबर। हाँ, यहाँ पे एक और चीज़ है, ये आपका जो एंड का साइन है, एंड का साइन ये ये इसको हम लोग एम परसेंट बोलते हैं, ए एम एम परसेंट बोलते हैं, एम परसेंट, एम परसेंट। और इसका, इसका दूसरा जो टेक्निकल नाम है वो क्या है, ये एक एड्रेस ऑपरेटर के रूप में यूज होता है, एड्रेस ऑपरेटर के रूप में यूज होता है ये। अब क्या मतलब हुआ एड्रेस ऑपरेटर? देखिए जावा में तो एड्रेस नहीं होता था, यहाँ पे एड्रेस का मतलब होता था लेकिन उसको यूज नहीं करना की जरूरत थी, ऐसा वहाँ पे मैकेनिज्म बना दिया गया था। लेकिन यहाँ सी लैंग्वेज में बिना एड्रेस के कुछ काम ही नहीं होगा। तो जैसे आपने कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया ए नाम का, तो इसका मतलब है कि ए नाम का वेरिएबल एक मेमोरी बनाएगा और जो भी आप इसमें वैल्यू स्टोर करोगे वो वैल्यू यहाँ पर पहुँचे उसके लिए यहाँ का एक एड्रेस होगा, मेमोरी एड्रेस इंटीजर टाइप का कोई भी मेमोरी एड्रेस होगा। और अब जब ये एंड का साइन आपने जो लगाया है तो एंड का साइन आपका एड्रेस ऑपरेटर होता है। तो ये ए के साथ एंड का साइन लगाया, इसका मतलब ए का एड्रेस, उस वैल्यू को जो आप वैल्यू इनपुट करोगे वो वैल्यू इस एड्रेस यानी हंड्रेड अगर हमने एड्रेस माना है इसका, तो हंड्रेड एड्रेस पे वो वैल्यू आपकी पहुंचा दे, ये काम होता है एंड का साइन का। अब यहाँ पे समझो, अगर ये एंड का साइन ना लगाएं तो जो भी आपने 15 इनपुट किया होगा वो एक ही मेमोरी में नहीं पहुंचेगा। जो भी आपने 15 यूज किया होगा वो एक ही मेमोरी में नहीं पहुंचेगा अगर ये एंड का साइन नहीं लगाया, एड्रेस ऑपरेटर नहीं लगाया तो। तो ये बहुत ही स्पेशल यूज है इसका कि आपका एंड का साइन लगता है। उसके बाद अब यहाँ पे एक और नोट बताना चाहेंगे, नोट कि आपका जो कोई वर्ड या सेंटेंस लेते हैं, वर्ड या sentence, sentence does not use ampersand sign
नहीं हुआ यार, नहीं हुआ, नहीं हुआ।
with variable.
अरे आपने एक उंगली छू ली थी तो उसका मतलब कि
कहने का मतलब है कि जब आप कोई नाम या सेंटेंस स्टोर कराते हो तो एंड का साइन यूज नहीं होता है, क्योंकि वो रेफरेंस वेरिएबल कहे जाते हैं जो स्ट्रिंग टाइप के हो, माने जाते हैं, तो उसमें नहीं यूज होता है। जैसे यहाँ पे हम आपको एग्जांपल दे रहे हैं, जब कोई आप स्ट्रिंग स्टोर कराते हो तो स्ट्रिंग के लिए कंट्रोल स्ट्रिंग हमारी होती है परसेंट एस। तो परसेंट एस के साथ में आपका कोई भी, जैसे आप वेरिएबल का नाम लेना चाहते हो S T R, S T R के अंदर आप कोई सेंटेंस लेना चाहते हो तो परसेंट एस के साथ में आप यहाँ पर एंड का साइन नहीं यूज करोगे। ये जो एंड का साइन था एड्रेस ऑपरेटर, ये नहीं यूज करोगे, बाकी ये सबके साथ में यूज होगा। ठीक है, अब यहाँ पे आपको कंट्रोल स्ट्रिंग बता दी जाए। कंट्रोल स्ट्रिंग अभी आपको प्रोग्रामिंग करने के बाद में करते समय आपको और भी चीज़ें पता चलेंगी इसके बारे में, लेकिन यहाँ पे मेन मेन चीज़ें जो आपको यूज़ करनी है वो हम आपको बता दे रहे हैं। जैसे आईएनटी आप यूज़ करते हो तो आईएनटी के साथ में कंट्रोल स्ट्रिंग आपकी परसेंट डी लगेगी, परसेंट डी। अगर फ्लोट यूज़ करते हो तो आपका परसेंट एफ लगता है, एफ। अगर आप डबल यूज़ करते हो
ठीक है।
डबल तो परसेंट एल एफ यूज होता है, I think percent L F. और कौन कौन से हमने बताए थे, कैर, हाँ कैर। अगर आप कैर यूज करते हो तो परसेंट सी, परसेंट सी होता है। इसको सही कर देते हैं थोड़ा, परसेंट सी। ये आपको चार खाली याद रखने हैं, ठीक है, और आपको याद करने की जरूरत नहीं है। अगर आप, हाँ एक और लिख देते हैं, अगर आप लॉन्ग I N T use करते हैं, लॉन्ग I N T, तो ये आपका परसेंट एल डी यूज होता है, ठीक है। तो ये चार हो गए आपके। और भी चीज़ें हैं थोड़ी बहुत जो हम लोग प्रोग्राम करते समय, जो टफ प्रोग्राम करते हैं, कुछ स्पेशल प्रोग्राम करते हैं, वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी तो हम आपको कंट्रोल स्ट्रिंग के बारे में बता देंगे। तो ये हमारा था कंट्रोल स्ट्रिंग जो कि होना ही होना चाहिए। ये कंट्रोल स्ट्रिंग बिल्कुल वैसे ही है कि कंप्यूटर कैसे जाने कि आप इंटीजर वैल्यू स्टोर कराना चाहते हो ए नाम के वेरिएबल में, तो परसेंट डी लगा दिया, इसका मतलब कंप्यूटर जान जाएगा। परसेंट एफ लगा दिया, इसका मतलब कंप्यूटर जान जाएगा कि हाँ यहाँ पे फ्लोट वैल्यू आप स्टोर करना चाहते हो या प्रिंट कराना चाहते हो, क्योंकि हमने बताया था प्रिंटफ में भी ये लगता है। तो अगर ये नहीं लगाया तो आपका ये सेवन प्रिंट नहीं हो पाएगा। अब आप अनम्यूट करके कोई चीज़ पूछना चाहो, जो चीज़ें बताई हैं तो आप पूछ सकते हो।
आ, नहीं सर, आगे बढ़िए।
हाँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका।
सर ले लिया। सर स्क्रीनशॉट ले लिया।
ओके ओके ओके। तो अब जो है आपने जो है इनपुट स्टेटमेंट भी देख लिया, आउटपुट स्टेटमेंट भी देख लिया, और हाँ एक यूज बचा है, इसका भी छोटा सा स्क्रीनशॉट ले लेना है आपको, जगह नहीं बची थी नहीं तो वहीं बता देते। Get C H, get C H, get C H का मतलब ये गेट कैरेक्टर होता है, ये एक रियल में इनपुट स्टेटमेंट के रूप में यूज किया जा सकता है, गेट कैर के रूप में, ठीक है, एक कैरेक्टर स्टोर कराने के लिए। लेकिन हम लोग इसका इनपुट स्टेटमेंट के रूप में यूज़ नहीं करते हैं, और इसका यूज़ किस लिए करते हैं, देखिए जब आपका प्रोग्राम रन हो रहा होगा, आउटपुट स्क्रीन यहाँ पर चल रही होगी, आउटपुट स्क्रीन ये है, ये प्रोग्राम रन हो रहा होगा, तो यहाँ पे गेट सी एच क्या करता है, सबसे पहले लिख के आए मान लीजिए एंटर नंबर, आपने यहाँ पे कोई ये एंटर नंबर मैसेज आएगा, आप कोई नंबर दे दोगे, यहाँ पर फाइव दे दिया। उसके बाद अब मान लीजिए इस फाइव का आप स्क्वायर करना चाहते हो, तो यहाँ पे लिख के आएगा square, square is equal to twenty five, ऐसे लिख के आएगा आउटपुट, ठीक है। अब ध्यान दो, गेट सी एल लगाना, लगाया है तब क्या होगा, और गेट सी एल नहीं लगाया है, ऑप्शनल है, नहीं लगाना चाहो लगा, ना लगाओ। तो अगर नहीं लगाया है तब क्या होगा, पहला गेट सी एल लगाया है तो क्या होगा कि आपसे पूछेगा एंटर नंबर, आपने नंबर दिया और उसके बाद एंटर मारते ही वो लिखेगा square is equal to twenty five, और फिर उसके बाद आप अगेन जब एंटर प्रेस करोगे तो आप वापस अपनी प्रोग्रामिंग विंडो में आ जाओगे जहां पे अपना प्रोग्राम लिखा था।
प्रोग्रामिंग विंडो में आ जाओगे जहां पे आपने प्रोग्राम लिखा था, ये हैश इंक्लूड वाला। एंटर मारने मतलब आउटपुट प्रिंट हो गया, एंटर मारा तो आप प्रोग्रामिंग विंडो में आ गए। अब देखो ये तब था जब आपने गेट सी एच लगाया, अब गेट सी एच नहीं लगाया, गेट सी एच नहीं लगाया आपने, यहाँ प्रोग्रामिंग विंडो में यहाँ पे एंड में गेट सी एच नहीं लिखा। अब क्या होगा, प्रोग्राम विंडो आउटपुट विंडो खुलेगी और यहाँ कहेगा एंटर नंबर, आपने फाइव दे दिया। उसके बाद जो है जैसे आप एंटर की प्रेस करोगे और आप चाहोगे रिजल्ट आ जाए, नॉर्मली जैसे आता, आता है या आना चाहिए, तो क्या होगा, ये रिजल्ट आपका यहाँ पर दिखाई नहीं पड़ेगा, शो नहीं होगा। आपने एंटर नंबर लिखा, फाइव दिया, एंटर मारते ही आपका सीधे आप प्रोग्रामिंग विंडो में वापस लौट आओगे और यहाँ पे जो आपका square equal to twenty five print हुआ था वो नहीं दिखाई पड़ेगा। अब क्यों नहीं दिखाई पड़ा, क्योंकि आपने गेट सी एच नहीं लगाया। तो अब इसका बेसिकली यूज क्या हुआ, इसका बेसिकली यूज हुआ कि गेट सी एच का आ, मतलब है कि आउटपुट विंडो को तब तक होल्ड, तब तक होल्ड करके रखे जब तक प्रोग्राम के आउटपुट की एक लास्ट लाइन भी बची हो या लास्ट लाइन भी प्रिंट ना हो जाए, तब तक ये आउटपुट विंडो को, आउटपुट विंडो को होल्ड रखे, रोके रखे। और हमारा अगर गेट सी एच नहीं होता है तो जितना इनपुट करने से रिलेटेड चीज़ें हैं वो तो कंप्यूटर इनपुट कराएगा, कंपाइलर इनपुट कराएगा, और जितना आउटपुट वाली चीज़ें हैं वो जैसे ही प्रिंट होने की बारी आएगी वैसे ही आपकी स्क्रीन को वापस रिफ्लेक्ट करके और आपका प्रोग्रामिंग विंडो में भेज देगा अगर गेट सी एच नहीं लगाया है। अब यहाँ पे ये कैसे वर्क कर रहा होता है, तो हमने बताया कि ये रियल में देखा जाए तो ये कैरेक्टर इनपुट कराने के लिए होता है। तो कैरेक्टर आपका जो कैरेक्टर दो तरीके के होते हैं, एक प्रिंटेबल और एक नॉन प्रिंटेबल। तो जो एंटर की आप प्रेस करते हो ये भी आपका एक कैरेक्टर है, स्लैश एन कैरेक्टर है, तो इसको ये स्लैश एन मिल जाता है। जब तक इसको ये कैरेक्टर नहीं मिलेगा तब तक आप यहाँ से बाहर नहीं आ पाओगे, ठीक है। तो इसको स्लैश एन मिल जाता है, यानी एक कैरेक्टर मिल जाता है, तब ये आपका स्क्रीन को वापस यहाँ लाता है। अगर इसको कैरेक्टर ना मिले, जैसे कि आपने सारा प्रोग्राम लिखा, यहाँ पे सम और प्रिंटफ में सम, सम इज इक्वल टू और जो भी सी प्रिंट करा दिया, उसके बाद ही तो आप यहाँ गेट सी लास्ट में लिखते हो। तो जब प्रोग्राम रन हो रहा होता है तो इस गेट सी एच का कंप्यूटर वेट कर रहा, कंपाइलर वेट कर रहा होता है कि आपने यहाँ इसके पहले प्रिंटफ लिख रखा है, सी को प्रिंट करा रखा है, तो सी प्रिंट होगा और उसके बाद नीचे उतरेगा तो यहाँ पर गेट सी एच लिखा है, तो इसका मतलब इसको भी एक कैरेक्टर चाहिए, तो हम लोग कैरेक्टर कौन सा देते हैं, एंटर देते हैं। तो एंटर कैरेक्टर इसको मिल जाता है, तब जाके आप बाहर स्क्रीन में प्रोग्रामिंग विंडो में वापस आते हो। लेकिन अगर इसको हमने लगाया ही नहीं है, इसको हमने लगाया ही नहीं है, तो क्या होगा, ये रुकेगा ही नहीं। आपका प्रिंट, मतलब प्रिंटफ के लिए आपका स्क्रीन रुकती नहीं है, इनपुट कराने के लिए स्कैनफ के लिए स्क्रीन रुकती है, प्रिंटफ के लिए स्क्रीन रुकती नहीं है। अब बात ये आती है कि मान लीजिए गेट सी एच नहीं लगाया है तो क्या आउटपुट आएगा ही नहीं? बिल्कुल आउटपुट बिल्कुल आएगा, लेकिन वो आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, खाली यहां पर आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, आउटपुट आएगा। तो अब उसको देखने के लिए तरीका क्या है, तो हमारे पास सी टी आर एल, जब आप वापस प्रोग्रामिंग विंडो में आ जाओगे और आउटपुट नहीं देख पाए तो C T R L control plus F five होता है। कंट्रोल प्लस एफ फाइव लिखोगे तो फिर से आप आउटपुट विंडो में पहुंच जाओगे और यहाँ पे आपका square is equal to twenty five लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा, जो कि पहले ही दिखाई पड़, पड़ जाना चाहिए था अगर हमने गेट सी एच लगाया होता। और गेट सी एच नहीं लगाया तो ये रोकेगा नहीं स्क्रीन को, सीधे आप वापस आ जाओगे, लेकिन आउटपुट तो आया था। तो उसको दोबारा देखने के लिए कंट्रोल एफ फाइव प्रेस करना पड़ता है। तो फिर से कभी भी आउटपुट विंडो को दोबारा खोलना है तो कंट्रोल एफ फाइव से आप यहां पर जाकर खोल सकते हो। अब बताओ बेटा, ये समझ में आया कॉन्सेप्ट गेट सी एच का क्या है? रिदम बेटा आवाज आ रही है बेटा? रिदम? हाँ, अभी आप ज्वाइंट तो हैं बेटा, आवाज नहीं आ रही क्या?
आ, सर हाँ वो अभी अब आ, वो हो गया था, डिस्कनेक्ट हो गया था।
अच्छा, गे, गेट सी एच समझ पाए आप?
हेलो।
हाँ सुनाई पड़ रहा है।
हेलो।
हाँ बेटा आवाज आ रही है।
हेलो।
बेटा आवाज आ रही है।
हाँ सर, वो अभी अभी डिस्कनेक्ट हो गया था।
अच्छा, तो आप जो है गेट सी एच समझ पाए?
हाँ सर, आ रही है आपकी।
गेट सी एच समझ पाए फंक्शन?
हाँ सर, थोड़ा थोड़ा समझ में आया सर। आ, अभी यूज नहीं किया ना कभी। सर हाँ, समझ में आया सर।
यानी कि कितनी देर से आप नहीं सुन पा रहे हो?
आया।
नेट की प्रॉब्लम हो रही है?
हाँ अब नहीं सर, गेट सी समझ में आ गया।
अच्छा ठीक है, तो अब हम लोग जो है चलते हैं, एक प्रोग्राम रन करा के देखते हैं, फिर उसके बाद फिर आगे देखा जाएगा। खाली एक प्रोग्राम रन करा के दिखा देते हैं, कुछ वहाँ भी शॉर्टकट्स वगैरह बताना है। ठीक है बेटा,
Yes sir.
Okay okay. यहाँ पे सी लैंग्वेज को चलाने के लिए आपका जो है एक कंपाइलर होता है टर्बो सी, उसको भी यूज़ कर सकते हैं। एक आपका कंपाइलर होता है विजुअल सी प्लस प्लस, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आप, आप कौन सा यूज़ करते हैं कंपाइलर?
सर कॉलेज में तो सर लिनक्स पे चलवाते हैं।
हाँ तो वो भी ठीक है, वो तो ऑपरेटिंग सिस्टम ही चेंज कर दिया आपने। वैसे यहाँ घर के, हाँ यहाँ घर के लिए सबसे अच्छा है यहाँ आप, आप यही यही वाला यूज़ कीजिएगा जो हम आपको दिखा रहे हैं।
हाँ सर वो वही। यस सर। सर कौन सा यूज़ कर रहे हैं आप सर?
ये हम टर्बो सी, हाँ टर्बो सी प्लस प्लस यूज़ कर रहे हैं।
टर्बो सी। सर इसमें C programming भी रन हो जाती है?
हाँ ये ये कंबाइंड है, चाहे सी रन करो चाहे सी प्लस प्लस रन करो,
Okay sir.
दोनों का प्रोग्राम रन हो जाता है।
Okay sir.
ये एक्चुअली यूज़ करते नहीं है इसलिए हमने लोड नहीं कर रखा था, अभी हो जाएगा लोड। इसमें बहुत सारी बेसिक चीज़ें हैं जो जब हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे ना, वो पॉइंटर, स्ट्रक्चर, फंक्शन, तब आपको कुछ नया लगेगा।
Yes sir.
ये हमने लोड कर रखा है विंडोज़ टेन वाला, ये देखो ऊपर लिखा है टर्बो सी प्लस प्लस, दिखाई पड़ रहा है?
Yes sir.
हाँ हाँ। अब यहाँ पे खाली स्टार्ट सी प्लस प्लस एक बार लिखना हो, क्लिक करना होता है, ये चालू हो जाता है।
यहाँ पे फाइल मेनू में कोई भी नई फाइल चाहिए होती है तो सिंपल वाला है new open save save as, इस तरीके से। तो हमें अभी जो है ये थोड़ा सा मैं सही कर देता हूँ, इसको क्विट कर देता हूँ। ये स्क्रीन बेटा दिखाई पड़ रही है क्या आपको?
Yes sir.
हाँ, इसमें मैं जल्दी से लिख देता हूँ। हैश इंक्लूड stdio.h, उसके बाद इसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं। कॉपी कंट्रोल इंसर्ट से कॉपी होता है। बाहर आए, इसको पेस्ट कर दिया, शिफ्ट इंसर्ट से शायद पेस्ट होता है। और यहाँ पे कोनियो डॉट एच लिख लेंगे, कोनियो डॉट एच। उसके बाद वर्ड मेन, फिर आपका जो है वेरिएबल डिक्लेयर कर देंगे I N T A comma B comma C, फिर प्रिंटफ दिया, प्रिंटफ ब्रैकेट में मैसेज दे दिया, मैसेज सिर्फ अपर केस में हो सकता है, एंटर टू नंबर, नंबर, फिर scanf percent D percent D comma and का साइन ए कॉमा एंड का साइन बी।
सर वो स्कैन में सर एक आगे ए और लगा हुआ है सर, स्कैन है गलत है।
हाँ, वो, वो अभी बता देगा कंपाइलर, जब रन कराएँगे तब बता देगा, जो भी छोटी मोटी गलती हो जाएँगी। और ये देखो अभी डबल कोट से स्टार्ट करना भूल गए हैं, ये इस तरीके से। उसके बाद जो है c is equal to A plus B, और फिर यहाँ पे प्रिंटफ यहाँ पे डबल कोट्स में स्लैश एन, अभी हाँ ये भी एक चीज़ छोटी सी है, डिस्कस कर देंगे, स्लैश एन, और फिर यहाँ पे आपने लिखा सम इज इक्वल टू, फिर percent D, percent D, double quotes बंद, कॉमा और आपका सी, और फिर आपका यहाँ पर get C H, get C H, और फिर उसके बाद इसको बंद कर दिया। अब यहाँ पे एक कमी रह गई है, कर्ली ब्रैकेट नहीं खोला था और C L R S C R नहीं लिखा था। ठीक है, ये हो गया। अब इसको हम लोग रन कराते हैं। तो रन कराने के लिए हमारे पास होता है, पहले कंपाइल कराते हैं। कंपाइल कराने के लिए होता है ऑल्ट एफ नाइन, ऑल्ट के साथ में एफ नाइन देखा करना पड़ता है, ऑल्ट एफ नाइन, इसको नोट कर लीजिएगा, ये कंपाइल कराने के लिए ऑल्ट एफ नाइन। तो यहाँ पे लिख के आ रहा है कि वार्निंग जो है आपकी ज़ीरो है और एरर भी आपकी ज़ीरो है। ये कंपाइल हो गया। उसके बाद रन कराना होता है, उसके लिए होता है control F nine, control F nine, ये रन कराने के लिए है कंट्रोल एफ नाइन। अब यहाँ पे एक एरर बता रहा है, तो हम देखते हैं कहाँ पे एरर है भाई। अच्छा, अनडिफाइंड सिंबल प्रिंटफ, प्रिंटफ की स्पेलिंग गड़बड़ है, तो यहाँ पे ये दिखा रहा है अनडिफाइंड सिंबल प्रिंटफ, तो यहाँ पे हम सही कर देते हैं प्रिंटफ की स्पेलिंग। फिर से रन कराते हैं। अब दो एरर बता रहा है, कहीं और भी गड़बड़ कर गया, प्रिंटफ में ही गड़बड़ हो, प्रिंटफ टी,
सर वो नीचे वाला, हाँ सर वो, और सर ऊपर वो स्कैन पे भी वो टी लगा हुआ है।
हाँ अच्छा स्कैनफ में <laughs> टी लग गया, ओके हाँ ठीक ठीक ठीक।
<laughs>
अब इसको रन करा देते हैं, तो रन हो गया। ये हमारी आउटपुट विंडो है ब्लैक वाली, डॉस सेल। अब यहाँ पे एंटर टू नंबर कह रहा है, तो हमने यहाँ फाइव दे दिया और यहाँ पे हमने टेन दे दिया। एंटर मार्क के करना होता है। अब देखो गेट सी एस लगाया है तो इसलिए ये आउटपुट विंडो रुकेगी और आपका आखिरी लाइन दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर ये सम इज इक्वल टू फिफ्टीन दिखाई पड़ रहा है। अब फिर से एंटर मारे तो आप बाहर आ जाओगे। और अगर गेट सी एच हटा दें, यहाँ दिखा रहे हैं गेट सी एच हटा के, अगर गेट सी एच ना लगाएं और फिर इसको रन कराएं तो देखो इनपुट तो सब पूछेगा, फोर दे दिया और ट्वेंटी दे दिया। अब एंटर मारते ही आप सीधे बाहर आ जाओगे प्रोग्रामिंग विंडो, क्योंकि आपने गेट सी एच नहीं लगाया है, ये बाहर आ गए। लेकिन ऐसा नहीं कि आउटपुट रन नहीं हुआ, आउटपुट रन हुआ है। तो वो कैसे देखेंगे, तो हमने बताया ऑल्ट एफ फाइव से देखेंगे। दोबारा आउटपुट विंडो खोलने के लिए ऑल्ट एफ फाइव होता है। तो ये देखो ऑल्ट एफ फाइव हमने कर दिया तो आपका दोबारा विंडो खुल गई वही वाली, और जो आउटपुट आया था वो दिखाई पड़ गया। और उस समय नहीं दिखाई पड़ा था जिस समय प्रोग्राम रन हो रहा था। तो वो किसके वजह से हुआ, गेट सी एच की वजह से। Get C H output window को तब तक होल्ड रखता है जब तक प्रोग्राम के आउटपुट की आखिरी लाइन प्रिंट ना हो जाए, तब तक। तो ये हो सकता है आपके लाइनेक्स में ना होता हो, लेकिन सी में तो है ना। बेटा आवाज आ रही है?
Yes sir.
उसमें क्या होता है कि जब एग्जामिनर वगैरह आता है ना, तो एग्जामिनर को सब चाहिए होता है, तो आप वाइवा वगैरह में कुछ भी पूछ सकता है। तो C L R S C R get C H, इसका सबका एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए।
Yes sir.
तो ये हो गया आपका Program run.
Yes sir.
अब यहाँ पर इसको हम सेव करना चाहेंगे तो यहाँ पे फाइल मेनू में सेव वगैरह है ही आपका, सेव कर सकते हैं। यहाँ पे अब यहाँ पे ध्यान क्या देना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे सेव पे, तो अच्छा ये सेव हो गया, हेलो नाम से सेव हो गया। चलो एक और चीज़ दिखाते हैं, सेव एज किया मान लीजिए, यहाँ पे राम नाम से सेव करना चाहते हैं, तो, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, फाइल का नाम दिया, उसके बाद सेव करना है तो आपका सी लैंग्वेज का एक्सटेंशन क्या होता है, डॉट सी। सी लैंग्वेज की जो फाइल होती है डॉट सी होता है, और सी प्लस प्लस की अगर होगी तो डॉट सी पी पी हो जाएगा, पी पी, सी पी पी।
Dot C.
तो ये डॉट सी लगाना पड़ता है अगर सी लैंग्वेज की फाइल। तो यहाँ पे देखिए राम डॉट सी नाम से ये सेव एज हो गया।
Save.
हाँ, तो ये आपका कंपाइलर अच्छा वर्क करता है, कोई दिक्कत नहीं। अब क्विट से हम लोग बाहर आ जाएंगे, कंट्रोल एक्स, और इसको भी हम लोग हटा देंगे। अब यहाँ पे एक चीज थी वो स्लैश एन वाली, तो स्लैश एन वाला हम हल्का सा दिखाई देते हैं। दो चीजें आपको स्लैश एन में याद रखनी है, यहाँ पे बता दे रहे हैं आपको। ओके, यहाँ पे एक होता है आपका रेड वाला ले लेते हैं, हाँ, एक होता है स्लैश एन, ये आपका न्यू लाइन के लिए होता है, न्यू लाइन, और एक होता है आपका स्लैश टी, ये आपका हॉरिजॉन्टल स्पेस के लिए होता है, हॉरिजॉन्टल स्पेस के लिए होता है, हॉरिजॉन्टल टैब। और इनको हम लोग कहते क्या हैं, इस एस्केप सीक्वेंस कहते हैं, सीक्वेंस। और ये यूज कहाँ होते हैं, ये आपके हमेशा प्रिंटफ में यूज होंगे। प्रिंटफ लाइन चेंज कराने के लिए मैसेज के पहले या मैसेज के बाद दोनों तरफ लगा सकते हैं आप, चाहे पहले चाहे बाद, जैसी भी लाइन चेंज करनी है। अभी बीच में भी लगा सकते हैं कि मान लीजिए हेलो हाउ आर यू, आपने यहाँ लिखा हेलो हाउ आर यू, तो हेलो लिखे उसके बाद लाइन चेंज कराना चाहते हैं तो हेलो लिखने के बाद में स्लैश एन लगा दीजिए तो how are you next line में आ जाएगा। ठीक है बेटा, आवाज?
Yes sir.
हाँ, तो आज की क्लास हम लोग यहीं तक चलाएंगे और फिर फोन पे हम लोग डिस्कस कर लेंगे कल से हम लोग कैसे कैसे पढ़ें। ठीक है,
Yes sir.
ओके बेटा, ठीक है, bye bye, Okay.
Thank you sir. Yes sir, thank.